बेंगौल में अगर मुसल्मान के हक में कोई भला करता है तो वह मंता है बॉद्रेशन हो गई है वीजेपी से पबलीक को अब वीजेपी चाहिए ही नहीं वीजेपी जो है यह आइडेंटिटी पॉलिटिक्स खेल रही है यहाँ पे वो चाहती है कि आउएसी आए और यहाँ पे हिंदू मुसलिम के बोट को बाट के हिंदू बोट को अपने तरफ कर ले और इससे वो सत्ता हासिल कर ले अगर मुसल्मान का वाके में अगर सपोर्ट करता है उसको नहीं आना चाहिए बंगाल अगर मुसल्मान अगर मुसल्मान वोट बहुत बड़ा फैक्टर है क्योंकर यहाँ पे लगबग चौरानवे ऐसे सीट है जहाँ पर मुसल्मान के वोट बहुत बड़े फैक्टर होते है और मुसलमान यहां पर यह तैय करते कि उनका परतिनीधी कौन होगा उनका रहनुमा कोन होगा यह बातचीत करते हैं क्या लग रहा पस्षी मंगाल में इस बार मम्ता बनर जी का जादू बरकरार है या कमजोर पड़ गई दी बिल्कुल मम्ता बनर्जी आएगी वो वर्क ही है नीचे से लेके उपढ़ समाज तक कर वो वर्क ही है और उससे अच्छा वर्क कोन करेगा उससे अच्छा बंगाल कोई चला नहीं सकता है अगर मुसल्मान असदुद्दिन वैशी को नहीं देखे वो मेरा कौम का लीजर है य बिजेपी को फाइदा हो जाएगा बिना एलक्षन लड़े बीजेपी यहां से 2-9 मेले चला गया तब फाइदा नहीं हुआ बीजेपी को बात आपका बिल्कुल सही है बिल्कुल इसले नहीं देखें मुसलमान के लिए अगर मेरा को एक लीडर काम कर रहे है तो अधर अशाद उद्दिन वाइसी की क्या जरूत है जहां पर नहीं है आप महां जाएए बेंगॉल में अगर मुसलमान के हक में कोई भला करता है तो वह ममता है अशाद दिन वाइसी भी इस बार चुनाव में यहां लड़ेंगे उसके पास कोई मुद्द है बताइए आप 100% पॉपूलेशन से पूछ लीजिएगा तो 80% बोलेगा कि वीजेपी को हम वोट नहीं देंगे लेकिन जब पोल आता है तो फिर आप देखिए कि वीजेपी आगे सीट में चल रही है तो कैसे चल रहा है तो यह तो सब कोई पता है वीम का घुटाला तो वही तो बात नहीं देखिए नुकसान और फाइदा जो करता है चेंज उसी पैसे लिए उसको दिया होगा बीजैपी पैसे तो पुलिक काम को यहां बॉद्रेशन हो गई यह विजेपी से पब्लीक को बीजेपी चाहिए इनए दस साल में वहार में वह कैसे जीती तो आपको भी पता है और हमें भी पता है जब बिजेपी आने वाला था एलेक्शन के टेम पे 15 लाग सब के कॉमेंट पे बोला था समझें दो बार सरकार बन गिया 15 रुपिया तो आया ने